हेलो फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में मैं आप सभी को BLDC ceiling fan जो आता है, जो कि रिमोट पे कंट्रोल होता है, उस ceiling fan का जो मेन मोटर होता है उसे मैं टोटली ओपन करके उसके अंदर के कंस्ट्रक्शन के बारे में बताऊंगा। वो एक्चुअली किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, उसमें जो मैग्नेट मैग्नेट लगा हुआ है वो किस तरीका से लगा हुआ है, पहले नॉर्थ फिर साउथ, या फिर किस तरह कौन से प्रिंसिपल पे वर्क करता है, कैसे कंस्ट्रक्शन है, मैं आपको सारा चीज़ बताऊंगा। और ये रिमोट पे कंट्रोल होता है, उसमें कौन सा सेंसर लगा हुआ है, मैं आपको सारा चीज़ बताऊँगा, तो आप वीडियो में बने रहना। ओरिएंट कंपनी का BLDC ceiling fan है और इसमें से हम एक वायर निकाल रहे हैं। ये इसमें एक एक्स्ट्रा फीचर्स दिया हुआ है आप सभी की प्रोटेक्शन के लिए। ये जो ceiling fan है BLDC, इसका स्पीड थोड़ा सा ज़्यादा रहता है नॉर्मल fan के कंपैरिजन में, तो स्पीड भी थोड़ा सा ज़्यादा है, तो स्वाभाविक सा बात है कि ये वाइब्रेट भी थोड़ा ज़्यादा करेगा। तो इसमें जो नट लगा हुआ है उसके ऊपर यदि लॉक गलती से भूल गए या फिर खो गया, नहीं लगाए लॉक, तो वाइब्रेट करने के कारण इसका स्क्रू ओपन हो सकता है। या फिर इसका जो एक्सटेंशन रॉड है, ये जो रॉड है वो यदि टूट गया तो ये डेफिनेटली है कि ये नीचे ही आएगा। तो इस वायर की वजह से ये नीचे नहीं आता है, ये लटक जाता है। इसमें इसलिए एक एक्स्ट्रा फीचर्स दिया है आप सभी के प्रोटेक्शन के लिए। तो इसका हम लगभग ऊपर ऊपर का सारा चीज़ ओपन कर कर चुके हैं। ये सभी आप सभी को मालूम ही होगा इस सबको कैसे ओपन करना है। तो उसे हम ओपन कर दिए। उसके बाद इस तीनों स्क्रू को निकालने के बाद ये इसका जो नीचे का ढक्कन है वो निकल जाता है। ये सिर्फ इसके अच्छा दिखने के लिए ये नीचे में लगाया गया है, वैसे इसका कुछ यूज नहीं है, सिर्फ अच्छा दिखने के लिए यहाँ पर लगाया गया है। और ये जो है प्लास्टिक का बना हुआ है। उसके बाद ये सारा जो है वो मेटल का है। तो चलिए अब हम इसे ओपन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो एक एलईडी बल्ब है जो कि जलता है, और ये सेंसर है जो कि रिमोट से जो रिमोट से जो सिग्नल आता है उसे सेंस करके ये ये इसको सिग्नल भेजता है इसके सिस्टम को, इसके सर्किट को। उसके बाद ये वर्क करना शुरू करता है। तो इसे ओपन करने के लिए यहाँ पे तीन स्क्रू है, इसे भी हम चलिए ओपन कर देते हैं जल्दी से। और ये ceiling fan अभी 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 हम अमेजन से मंगवाए ही थे, सिर्फ एक दिन इसे यूज किए। उसके बाद मैं मैं इसका अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया, उसके बाद इसका इंस्टॉलेशन वीडियो बनाया, उसके बाद मैं आपको इसका टोटली ओपन करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप ये गलती कभी मत करना, क्योंकि मुझे मालूम है ये इसके अंदर का कंस्ट्रक्शन कैसा हो सकता है वो मुझे मालूम है। और यदि नहीं भी मालूम है तो जब मैं इसे ओपन करूँगा तो मैं आप मैं सारा चीज़ देखते हुए ओपन करूँगा कि कौन सा सिस्टम कहाँ लगा हुआ है, कौन सा सर्किट कैसे किस तरीक़ा से बना हुआ है। और इसमें इसमें यदि उल्ट सर्किट ये वायर सब यदि आप उल्टा लगाते हो तो बाद में आपको प्रॉब्लम होगा, इसलिए आप इसे कभी ओपन नहीं करना। मैं सिर्फ आप सभी को दिखाने के लिए मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। तो ये लगभग ओपन हो चुका है। और नीचे के स्क्रू को ओपन करने के बाद हम इसका ऊपर का भी ये निकाल देंगे। जब इसे निकालेंगे तभी ये इसमें से पूरा बाहर आएगा और इसके इसका जो वायर है उसे भी हम निकाल देंगे। तो इसका हम अनबॉक्सिंग वीडियो और इंस्टॉलेशन वीडियो बना चुके हैं। यदि आपको वो देखना है तो उस उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो दो वायर है, दोनों वायर को सोल्डिंग किया हुआ है। ये बहुत ही अच्छा बात है, मतलब कि सोल्डिंग करके एक जगह कर दिया है ताकि ये अच्छे से इसमें कनेक्शन हो जाए। यदि आप यदि सोल्डिंग नहीं करते हो, इसका जो वायर है सब अलग अलग रहता है, जो कि सभी सभी वायर नट से नहीं टाइट हो पाता है, कोई एक दो वायर इधर उधर हो जाता है। तो ये ये जो है सर्किट के लिए सही सही नहीं रहता है। तो इसलिए आप यदि आप इसे सोल्डिंग करके लगाते हो तो ये मतलब कि बेनिफिट होता है सर्किट के लिए। चलिए हम इस सर्किट को भी निकाल देते हैं। ये छोटा सा सर्किट है जो कि सेंस करता है, रिमोट से जो सिग्नल आता है उसे सेंस करता है। और ये एक प्लास्टिक का टुकड़ा है जो कि इस सिस्टम को इसमें, इस सर्किट को इसमें फिक्स करने के लिए यहाँ पे लगाया गया था। इसे भी निकाल लेते हैं और इस वायर को इस तरीक़ा से इसमें से निकाल देते हैं। अब हम इस मोटर को ओपन करेंगे। ये लगभग सारा स्क्रू उसका ओपन हो चुका है और यहाँ पे जो बॉल बियरिंग रहता है उसमें ये फंसा हुआ होगा। ये जो मेन रॉड है सेंटर में, सेंटर में जो मेन रॉड है उसे हम शाफ्ट कहते हैं, तो वो इसमें थोड़ा सा टाइट रहता है। यहाँ पे देखो एक बॉल बियरिंग लगा हुआ है इसके ऊपर वाले ढक्कन में, ये बॉल बियरिंग है। तो चलिए हम इसे साइड करते हैं और एक बॉल बियरिंग इसके नीचे में भी होगा। चलिए मैं आपको उसे भी निकाल के दिखाता हूँ। ये यहाँ पे एक स्प्रिंग है और ये एक सेंटर से एक वायर आया हुआ है। आप देख सकते हो इसके चारों तरफ जो है ये आपको देख रहे हैं ब्लैक कलर का ये मैग्नेट है। और मैग्नेट को मैग्नेट जो किस तरीके से लगा हुआ है वो अभी मैं आपको बताता हूँ। देख सकते हो यहाँ पर जो एक मैग्नेट है फिर दूसरा मैग्नेट है, तो दोनों मैग्नेट के बीच में एक, एक चिन्ह दिया हुआ है। तो आप देख, एक पे चिन्ह दिया हुआ है, एक पे नहीं दिया हुआ है, एक पे, एक पे मार्क किया हुआ है, एक पे नहीं किया हुआ है। वो क्यों किया हुआ है वो अभी मैं आपको बताऊंगा। पहले हम इसे टोटली ओपन कर लेते हैं, उसके बाद आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो इसे निकालने के लिए शायद हमें हैमर से, हैमर से या फिर किसी चीज़ से पीछे से आपको फोर्स करना होगा, क्योंकि इसका जो ये मेन रॉड है, सेंटर का रॉड जिसे हम शाफ्ट कहते हैं, वो शाफ्ट, वो, वो जो शाफ्ट है वो ये बॉल बियरिंग पे थोड़ा सा टाइट रहता है, फिक्स रहता है। तो उसे हैमर से मारोगे तो वो आसानी से थोड़ा सा चले जाएगा अंदर, निकल जाएगा। उसके बाद आप इसे आसानी से निकाल सकते हो। ये बॉल बियरिंग में फिक्स रहता है। आप किसी हैमर से या फिर किसी, किसी से आप इसे फोर्स करोगे तब निकल जाएगा। आप देख सकते हो जब हम इसे फोर्स कर रहे हैं तो ये धीरे धीरे बाहर की ओर आ रहा है। ये आप देख सकते हो ये टोटली ओपन, ओपन हो चुका है और ये बाहर आ चुका है और इसमें धूल नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे भी आप देख सकते हो एक बॉल बियरिंग लगा हुआ है जो कि बहुत ही स्मूथ, स्मूथ घूमता है। तो चलिए अब इसे हम साइड करते हैं और इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये आप देख सकते हो इसका ये जो, ये जो है ये मेन सर्किट है, इसी में सारा कंपोनेंट लगा हुआ है। एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, डायोड लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा हुआ है। और ये जो पतला सा कैपेसिटर टाइप का आप देख रहे हो इसका प्रोटेक्शन के लिए है। यदि हाई वोल्टेज आएगा तो ये शॉर्ट हो जाएगा, आपका सर्किट ख़राब नहीं होगा। ये जो सर्किट है बहुत ही अच्छे तरीक़ा से इसमें बनाया गया है। और ये जो दो वायर है यहाँ से आया है, यहाँ से मतलब कि ये जो सर्किट है मेन सर्किट है और यहीं से सारा कनेक्शन किया गया है। चलिए हम इसका मैग्नेट का जो ये है रोल उसे निकाल लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें इतना सारा मैग्नेट लगा हुआ है। और यहाँ पे आप देखो एक, एक मैग्नेट को छोड़ के दूसरे मैग्नेट पे ये मार्क किया हुआ है। ये चारों तरफ से मेटल है इसे सेट करने के लिए, और इसके सेंटर में भी मैग्नेट लगा हुआ है। और आप इस मैग्नेट के ऊपर ध्यान दो, इस साइड नहीं, इसके अपोजिट साइड जो है मैग्नेट के ऊपर मार्क किया हुआ है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे एक मैग्नेट को छोड़ के दूसरे, दूसरे मैग्नेट के ऊपर मार्क किया हुआ है, यानी कि एक साउथ पोल, एक साउथ पोल अंदर की तरफ है, फिर नॉर्थ पोल अंदर की तरफ है, फिर साउथ पोल अंदर की तरफ है, फिर नॉर्थ पोल अंदर की तरफ है। इस तरीका से इसके मैग्नेट को सेट किया गया है। और ये है सेंटर में शाफ्ट है, सेंटर के ऊपर जो लगा हुआ है, जस्ट लगा हुआ है, वो आर्मेचर है। आर्मेचर पर ये कॉयल बनाया हुआ है, आप इसे पोल भी कह सकते हो।
और ये जो है ये ब्लैक कलर का और रेड कलर का जो वायर है इसी में हम सप्लाई देते हैं। यहाँ से मेन सप्लाई इसके सर्किट में जाता है, सर्किट से पूरा कनेक्शन होने के बाद हम इसके कॉयल पे जाता है। ये जो मैग्नेट इस तरीक़ा से रखा हुआ है, एक, एक साउथ पोल, सबसे पहले एक नॉर्थ पोल होगा अंदर, फिर साउथ पोल होगा अंदर की तरफ, मतलब कि उसका जो मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा अंदर की तरफ नॉर्थ पोल होगा, फिर साउथ पोल होगा, फिर नॉर्थ पोल होगा, फिर साउथ पोल होगा। ये इस तरीक़ा से मैग्नेटिक फील्ड बनाया हुआ रहता है। और जब हम इस सर्किट को यानी कि इस आर्मेचर को इसमें इसके अंदर डालते हैं तो आप देखो ये बहुत मतलब कि अच्छे से खींच लेता है इसको अंदर की तरफ। तो जब हम इसमें सप्लाई देते हैं single full single sorry single phase alternating current two twenty volt AC का जब हम इसमें सप्लाई देते हैं तो इस तरीक़ा से इस, इसका सर्किट बनाया हुआ है कि मैग्नेटिक फील्ड इसमें क्रिएट होता है और मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होने के कारण ये एक दूसरे को अपोज करता है और अपोज, अपोज होने के कारण ये रोटेट करना शुरू हो जाता है। और इससे जो है आप बहुत ही अच्छा जनरेटर भी बना सकते हो इस सर्किट को हटा के, और इसके द्वारा आप बहुत ही अच्छा जनरेटर बना सकते हो। जनरेटर जो है सेम इसी प्रिंसिपल पे वर्क करता है। तो चलिए अब, अब मैं, मैंने आपको इसका सारा सर्किट दिखा दिया, मैं आपको सारा चीज़ इसका दिखा दिया किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है वो भी मैंने आपको बता दिया। चलिए मैं आपको आप इसे फिक्स करके दिखा देता हूँ, मतलब जिस तरह से इसका लगा हुआ था सारा चीज़ मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो यदि आप भविष्य में आपका यदि ये B L D C ceiling fan ख़राब होता है, कोई प्रॉब्लम होता है, तो आप इस तरीक़ा से ओपन करके उसे रिपेयर भी कर सकते हो। तो इसे हम अंदर डाल देंगे और इस, इसका जो वो है सॉरी बॉल बेयरिंग उसमें इसे फिक्स होना चाहिए। इसे थोड़ा सा हम प्रेस करेंगे तो वो ऑटोमेटिक इसमें फिक्स हो जाएगा। हल्का सा आपको एक फोर्स लगाना होगा, हल्का सा, आपको ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना है क्योंकि इसके जस्ट बगल में एक वायर है, यदि उस पर उस वायर पर लग गया तो वो वायर आपका कट जाएगा। तो आपको कोई भी काम यदि आप कर रहे हो तो बड़े सावधानी से करना। एक्चुअली में जो मोटर होता है उसका सेंटर का पार्ट रोटेट करता है, यानी कि शाफ्ट और ये जो आर्मेचर है वो रोटेट करता है, जिसके ऊपर कॉयल है वो रोटेट करता है। लेकिन ये इसमें आप देख सकते हो ये यहाँ पर फिक्स रहता है, लेकिन इसके ऊपर वाला जो पार्ट है मैग्नेट वाला पार्ट वो रोटेट करेगा। ये मैग्नेट वाला जो पार्ट है इसके ऊपर वाला बॉडी में वो फिक्स रहता है और वो वही रोटेट करता है, क्योंकि ये जो शाफ्ट है, शाफ्ट है, शाफ्ट ऊपर वाले रॉड में कनेक्शन रहता है, ऊपर वाले रॉड यानी कि एक्सटेंशन रॉड में कनेक्शन रहता है और एक्सटेंशन रॉड जो है छत, छत में कनेक्शन रहता है। तो ये जो आर्मेचर है शाफ्ट है वो फिक्स रहता है और ऊपर वाला पार्ट जो है मैग्नेट जो है वो रोटेट करता है मैग्नेटिक फील्ड के फोर्स के कारण। जब इसमें 220 वोल्ट का एसी सप्लाई देते हैं तो इसमें जो सेंटर में आप आर्मेचर देख रहे हो, आर्मेचर के ऊपर जो कॉयल है उस कॉयल के अंदर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है और मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होने के कारण इस मैग्नेटिक फील्ड जो है ये जो, ये जो परमानेंट मैग्नेट है उससे फोर्स, फोर्स एक फोर्स लगता है और फोर्स लगने के कारण ये रोटेट करना शुरू होता है और इसी तरीक़ा से ये वर्क करता है इसी प्रिंसिपल पे। तो चलिए अब हम इसे पैक कर देते हैं और पैक करके इसे अच्छे से लगा के उसके बाद मैं आपको फिर से इसे चला के दिखाऊंगा ये वर्क कर पाता है या फिर नहीं कर पाता है, या फिर मुझसे कोई दिक्कत हो गया इसे री, री मतलब कि ठीक से इसे लगाने में कोई दिक्कत हुआ या फिर नहीं हुआ, मैं आपको सारा चीज़ दिखाऊंगा इस वीडियो में।
ये ऊपर का जो ब्लैक का प्लास्टिक है उसे हम इसमें लगा देते हैं पहले, लेकिन उससे पहले ये जो वायर था उसे इसमें से निकाल देना है। उसके बाद इसे प्लास्टिक को लगा देना है। उसके बाद हम इसके स्क्रू को भी टाइट कर देंगे और इसे हमें अच्छे से टाइट कर देना होगा और ज़्यादा भी ज़्यादा भी आपको फोर्स नहीं लगाना है, बस आपको नॉर्मली टाइट कर देना है। तो अभी जो हम स्क्रू लगाए थे वो दूसरा स्क्रू था, वो गलती से लग गया था। इसका जो मेन स्क्रू है एक्चुअल, तो चलिए उसे अब हम लगा देते हैं। वो लगभग अभी लग चुका है। उसके बाद यहाँ पर जो ऊपर में सर्किट था, ये जो सर्किट है ऊपर में, ये सर्किट सेंसर का है जो कि रिमोट से कंट्रोल होता है और उसी पे वो वर्क करता है। और यहाँ पर जो सेंसर लगा हुआ है वो सेंसर लगा हुआ है, ये आप जो ब्लैक कलर का देख रहे हो वो सेंसर लगा हुआ है और इस सेंसर का नाम है, इसमें I R sensor लगा हुआ रहता है। अभी जो मैंने आपको ब्लैक कलर का दिखाया वो I R receiver है और रिमोट के बटन को जब आप प्रेस करते हो तो उसमें I R raise emit होता है, यानी कि निकलता है। जब आप रिमोट के बटन को प्रेस करते हो तो उसमें से I R raise emit होता है, निकलता है और ये उसे सेंस करता है, मतलब कि रिसीव करता है और वो, वो जो डाटा होता है उसी डाटा को ये सर्किट को सेंड करता है। और सर्किट को सेंड करने के बाद इसका जो सी पी यू है, मतलब मेन इसका सर्किट है, वो उसके बाद वो कमांड देता है कि किस किस टाइप का इसमें कमांड आया है रिमोट के द्वारा। यदि आपका स्पीड बढ़ाने का कमांड आया तो स्पीड बढ़ेगा, यदि मतलब कि इसमें जो जो सिस्टम में दिया हुआ है ऑफ करने का कमांड आया या फिर इसे बंद करने का कमांड आया या फिर ऑन करने का कमांड आया है, वो उस टाइप का यदि जो बटन को आप प्रेस करते हो उस टाइप का इसमें कमांड आता है और वो रिसीव करके सिस्टम को भेजता है, यानी कि इसके सर्किट को भेजता है। उसके बाद वो सर्किट दूसरा कमांड देता है, मतलब कि सर्किट को ये काम करना है, उसके बाद वो वर्क करता है। इसी प्रिंसिपल पे ये वर्क करता है। मैंने इस BLDC ceiling fan को ओपन करके फिर से लगा दिया आपके सामने में, जैसा कि आपने देख लिया। तो चलिए अब मैं आपको इसे चला के दिखाता हूँ ये वर्क करता है या फिर नहीं करता है, या फिर जब मैंने इसे लगाया इसमें कोई प्रॉब्लम हो, हो गया है। चलिए मैं आपको इसे लगा के दिखाता हूँ। तो जब हम इसमें सप्लाई दिए, देख सकते हो आप जिस तरीका से पहले रोटेट करता था स्टार्टिंग में धीरे धीरे उसी तरीका से ये रोटेट कर रहा है अभी भी। चलिए मैं आपको इसे ऑफ करके दिखाता हूँ। ये ऑफ हो गया। जब हम इसे ऑन करते हैं ये चलना शुरू हो गया और जब भी हम इसे ऑफ करते थे अचानक से रुक जाता है। नॉर्मल ceiling fan जो होता है वो बहुत ही स्मूथली रोटेट करता है और धीरे धीरे रुकता है, लेकिन ये अचानक से क्यों रुकता है? क्योंकि इसके अंदर जो मैग्नेट लगा हुआ है वो, वो इसको वो खींचते रहता है इसको, और सेंटर में चारों तरफ से मैग्नेट लगा हुआ है और सेंटर में लोहा लगा हुआ है आयरन, तो वो खींचता है, इसी के कारण वो अचानक से रुक जाता है। और आप देख सकते हो ये बहुत ही स्मूथली रोटेट कर रहा है, अच्छे से ये वर्क कर पा रहा है। ये जो ceiling fan है वो अच्छे से वर्क कर रहा है, ये रिमोट से भी अच्छे से कंट्रोल हो रहा है। इसका मतलब जब हम इसे ओपन करके लगाए इसमें कोई प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नहीं हुआ और जिस तरीका से इसका कंस्ट्रक्शन किया हुआ था सेम उसी तरीका से हम इसे लगा दिए। और इसमें जो इसका जो रिमोट है उसमें रिमोट में ऑन और ऑफ करने का फंक्शन दिया हुआ है और इसका जो स्पीड है एक से लेकर पाँच तक आप इसका स्पीड कम और ज़्यादा कर सकते हो। और उसके बाद लास्ट में एक बूस्ट का बटन दिया हुआ है, जब उसे आप प्रेस करोगे तो ये फुल स्पीड पे ये रोटेट करेगा। और इसमें टाइमर का भी सिस्टम दिया हुआ है, दो घंटा, चार घंटा या फिर छः घंटा, छः घंटा या फिर आठ घंटा, यानी कि चार बटन इसमें दिया हुआ है, दो, चार, छः और आठ, मतलब इतने घंटा तक आप इसमें टाइमर लगा के सो सकते हो, यानी कि इतने घंटे के बाद ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा।
और इसमें इसमें एक फंक्शन ये दिया हुआ है, देख सकते हो जब हम इसे इस तरीक़ा से झुलाते हैं या फिर इसमें फोर्स लगाते हैं तो ये ऑटोमेटिक रुक जाता है और थोड़ी देर के बाद ये ऑटोमेटिक चालू हो जाता है। इसमें हमें कोई कुछ करने का ज़रूरत नहीं होता है। यदि कोई भी कोई भी इस fan को कुछ प्रॉब्लम करता है या फिर कोई हाथ डालता है या फिर कुछ भी होता है तो ये तो रुक जाएगा ऑटोमेटिक और खुद ब खुद थोड़ी देर के बाद ये ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। ये जो फीचर्स है ये मुझे अच्छा लगा इस fan में, जो कि नॉर्मल fan में नहीं होता है। तो हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया, आपको यदि ये वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरा जो वीडियो है आप अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हो। यदि आपको पसंद है तो आप इस ceiling fan को बाय भी कर सकते हो। वीडियो को फुल वॉच करने के लिए धन्यवाद।